94.3 my fans, सुन रहे हैं, आप मैं आर्चे मिनांक्षी और चले वाज कुछ अच्छा सुनते हैं, आज की कहानी एक पिता अपने पुत्र की बहुत अच्छे से परवरेश करता है, उसे अच्छी तरह से पढ़ाता है, लिखाता है, उसकी हर तरह से उसकी सारी कामनाओं की पूर्ति करता है और इसके कारण उसका बेटा जो है, एक सफल इंसान बन जाता है, और एक मल्टिनाशनल कमपनी का CEO बन जाता है और फिर अच्छी सालरी, सारी फसिलिटीज इसके पास होती है, तो बहुत ही सुन्दर एक कन्या के साथ इसकी शादी हो जाती है अब पिता जो होता है, वो गाओं में रह रहा होता है, और इनका CEO बेटा है, वो शहर में काफी समय बीच जाता है, और पिता जो है, वो सुचता है, मैं काफी बुड़ा हो चलाओं चलो जरा अपने बेटे से मिलके आता हूँ अपने बेटे के पास जाता है ओफिस में तो वहाँ पर चारो तरफ उसकी वहवाई देखता है चारो तरफ लोग जो है उसकी इज़त आदर सम्मान कर रहे होते हैं उसके बेटे का तो वो देखके उसका सीना बिलकुल गर्व से फूर जाता है अंदर जाता है अपने बेटे की केमन में जो बहुत बड़ा होता है और बहुत खुश होता है अपने बेटे को देखके अपने बेटे के सर पे हाथ से रखके कहता है कि बेटे बताओ मुझे आज कि इस दुनिया का सक्षे शक्तिशाली इंसान तुमें कौन सा लगता है बेटा बोलता है बड़े कर उससे पिताजी मैं मुझसे जादा शक्तिशाली कौन होगा बाप को लगता है कि मेरे बेटे में शायर घमंड आ गया है उसको बुरा लगता है और फू पिर जाने लगता है जैसी वो केबिन से बाहर निकलने लगता है तो दरवासा खोलने से पहले वो सोचता है कि मैं अपने बेटे से एक बाद फिर पूछू वो कहता है मुझे बताओ बेटा कि सबसे शक्तिशाली इंसान कौन है बेटा कहता है आप तो वो हैरान रह जाता है वो कहता है बेटी तुमने ऐसे क्यों कहा थोड़ी दिर पहले तुम कह रहे थे कि मैं शक्तिशाली इंसान हूं सबसे ज़्यादा दुनिया का और अब तुम कह रहे हो यह, तो बेटा कहता है कि पिता जी जिसके सर पे आपका हाथ हो, जिसके सर पे अपने बाप का हाथ हो, उससे ज़्यादा शक्तिशाली दुनिया में कोई नहीं होगा, मे के लिए किसी खुश किस्मती से कम नहीं मैं ये कहना चाहूंगी कि अगर आपका जीवन एक घड़ा है तो आपके पेरेंट्स, आपके बड़े बुज़ुर्ग, इवन आपके इनलॉज जो हैं, वो उस बड़े से घड़े पर धकन के तरह हैं, धकन हटाया, तो अंदर गंदगी गिरेगी, रिस्पेक्ट यॉर पेरेंट्स, रिस्पेक्ट यॉर एल्डर्स, मिनाक्षी और माय फैन तो यही कहते हैं, चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं